हालो स्टुडेंट्स ये तो आप जानते हो कि वैब इंस्टिटूशन की ओनलाइन सॉफ्टर इंजिनरिंग क्लास से चलती है इसका डियूरेशन काफी ज़्यादा है इसको कंप्लीट करने में तीन साल या थ्री एंड हाफ येर इतना समय लगता है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा है पढ़ने को आप अगर सोट टम कोर्स हमारे यहां से करना चाहते हो तो आप हमारे यहां से वैब डेबलपमेंट कर सकते हो देखें वैब डेबलपमेंट में आपको कहां से कहां तक चैप्टर पढ़ने को मिलेका ये देखने हैं सॉफ्ट इंजिनरिं बहुत शारा चीज आपको पढ़ने को मिलेगा और शॉफ्ट इंजिनेरिंग में जो पेमेंट करने का तरीक है वो मन्थली है आप पर मन्थ के हिसाब से पेमेंट पे कर सकते हो लेकिन वेब डेवलपमेंट में वन टाइम पेमेंट है आपका और सार्टिफिकेशन का भी अंत दोनों में अंतर है गवर्मेंट जोब्स में बीमजी सर्टिफिकेशन वैलिड नहीं होता है और अगर आप फॉरिन कंट्री से बिलोंग करते हो तो वहाँ भी बीमजी सर्टिफिकेशन वैलिड नहीं होका शॉफ्ट इंजिनेरिंग में जो आपको यूनाइट फाउनडेशन ये सर्टिफिएट प्रवाइड की जाते वो आप किसी भी कंट्री में हो डेफिनेटली वो वैलिड होगा कहीं पे भी कोई भी दिक्कत नहीं आएंगी तो ये कॉमन सार डिफरेंसेज है सॉफ्ट इंजिनेरिंग और वैब डेवलोपमेंट में इससे भी ज् वैब साइट के सोर्स कोड को प्रोटेक्ट करना सीखेंगे जैसे देखे मैंने इंटरनेट से एक वैब साइट के सोर्स कोड को डाउनलोड किया है अगर मैं राइट क्लिक करके व्यू पेज सोर्स पे जाता हूँ तो यहां देखिए इसका सोर्स कोड पूरा ओपिन है कोई कीजिएगा html code encryptor और जो first link आए आप उस पे क्लिक करो यहाँ देखे यह जो area है यहाँ पे हम code को paste करेंगे और यह देखे full encoding को select कर लेंगे उसके बाद यहाँ देखे इन code का option मिला आप इस पे क्लिक करो देखे सारा code आपका encrypt हो गया select all पे क्लिक करेंगे और ctrl c दबा कर copy कर लेंगे अब आपका जो भी original source code हो उसको आपड़ी move कर दो और यह encrypted source code को paste कर दो अगर आप अभी run करते हो तो website अभी भी पहले ही जैसा देखेगा और अभी user अगर view page source पे जाता है तो देखेए सारा का सारा source code user को encrypted देखेगा एक और चीज़ से आपको protect करना होगा जैसे यहाँ देखेए source code user inspector से भी देख सकता है यह देखेए आगया source code तो इसके लिए हम right click को बंद कर सकते है right click बंद करने के लिए आपके काम करोगे इसे encrypt करने से पहले देखे मैंने पहले जैसे stage पे code को पहुचा दिया और यह देखे यहाँ पे जहां भी body defined हो आपका जैसे यहाँ देखे यह रहा body इस body में ही on context menu इस event को pass करेंगे और simply यहाँ पे define कर देंगे return false तो ऐसा करने से right click बंद हो जाएगा जब आपका right click बंद करने का coding complete हो जाए तो वापस पूरे source code को यहाँ पे define कीजिए यानि कि जहाँ आपने paste किया था वहाँ पे ऐसे paste कर देजे और वापस encode कर लिजे यहाँ से अब मैं यहाँ से select all करता हूँ फिर से copy करूँगा और यह जो source code है इसे मैं remove कर देता हूँ और encrypted source code को as you define कर देता हूँ देखे मैंने run किया अगर मैं right click करूँगा तो right click भी काम करना यहाँ पे बंद कर देगा तो इस प्रकार से आप html के source code को protect कर सकते हो database data protect करना है javascript के important code को protect करना है तो यह सब कुछ हमने आपको यहाँ पे शिखाया है API development के आध्यम से आप database related response को fully encrypt कर पाओगे जब आप web development या software engineering करोगे तो आप expect नहीं कर सकतो इतना ज्यादा प्रोजेक्स होगा इसमें आप खुद परेशान हो जाओगे जर आप सोच कर देखो सिर्फ अगर आप web development हमारे यहाँ जो करते हो तो web development में यहाँ तक की जो chapters है सिर्फ यहाँ से लेकर यहाँ तक में 700 से भी ज्यादा वीडियोज आपको देखने को मिलेंगी और इतना शड़ा वीडियो है तो definitely हर वीडियो में कुछ ना कुछ नया देखने को मिलेगा कहीं पे भी internet copied content आपको देखने को नहीं मिलेगा और ज्यादा जानकारी चाहते हैं इस course के बाड़े में कैसे पढ़ाय गया है तो comment जरूर पढ़िए क्योंकि जो premium students होते हैं वो comment में ये सबसी जरूर राइट करते हैं कि वो हमारे यहाँ से जो पढ़ाई करें उनसे उनको क्या benefit हो रहा है हमें call जरूर कीजे ताकि हम आपको शारी जनकारी देखे वैप institution के वीडिय बहुत धन्यवाद